Hello friend, welcome to my channel. New pattern में neck design बनाने के लिए सबसे पहले हम बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई छः इंच और इसकी चौड़ाई साढ़े सात इंच है। बीच में से बकरम को फोल्ड करके चार इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। फिर आठ पॉइंट की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। और ये देखिए, घड़े शेप का पैटर्न देते हुए हमें ऐसे लाइन अप करना है। इसकी चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। वैसे आप इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। फिर यहाँ पर हम एक एक इंच की चौड़ाई पे ऐसे टिक लगाएँगे। फिर इस टिक को हम लाइन अप कर लेंगे। लाइन अप करने के बाद अब हमें इसकी कटिंग करनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। डिज़ाइन की ऐसे कटिंग करने के बाद हम इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देंगे। अब जो हमारा सूट का कपड़ा है, उस पर हम गले की कटिंग करेंगे। गले की कटिंग करने के लिए साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। फिर ये देखिए, चार इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। इन दोनों टिक को स्केल की सहायता से हम ऐसे लाइन अप करेंगे। फिर ये देखिए, यहाँ पर हल्का सा गोल शेप में तिरछी में ऐसे लाइन अप करना है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। यहाँ से हमें ऐसे कट कर लेना है। ये देखिए, सूट के कपड़े में हमने गले की ऐसे कटिंग कर ली है। अब जो हमारा ये वाला डिज़ाइन है, इसमें यहाँ किनारे की साइड से हमें कपड़े को फोल्ड करके सिलाई चलानी है। हमने जो बकरम का गोल शेप में कटिंग किया था, उसी डिज़ाइन को हमने कपड़े पे ऐसे चिपकाया है। किनारे की साइड से कपड़े को फोल्ड करके हमने सिलाई चला ली है। अब हम धागे को कट करेंगे और इस डिज़ाइन को सूट के गले में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, आपको सूट के कपड़े को उल्टा लेना है और इस डिज़ाइन को ऐसे लगाकर इसके बीच में सिलाई चलानी है। यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेना है। ध्यान रहे आपकी सिलाई कटनी होनी चाहिए। अब हम सूट के कपड़े को सीधा करेंगे। फिर ये देखिए, डिज़ाइन को फोल्ड करके हम सीधा करेंगे और इसे अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। डिज़ाइन को इस्त्री करने के बाद अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ कपड़ा लेना है। इस कपड़े की चौड़ाई और लंबाई दोनों तीन इंच है। यहाँ कोने की साइड से कपड़े को ऐसे रोलिंग करेंगे, फिर फोल्ड करेंगे और यहाँ किनारे की साइड में सिलाई चलाएँगे। बिल्कुल इसी तरीके से सारे कपड़े को रोलिंग करके यहाँ किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। इस डिज़ाइन की हम एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर लेंगे।
धागे को कट करके किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को हम ऐसे कट करेंगे। अब जो हमारा सूट के गले का डिज़ाइन है वो लेंगे। ये देखिए, ये वाले डिज़ाइन को हमें यहाँ अंदर की तरफ लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय दोनों हाथों से डिज़ाइन को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे हमारे डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी और आपका डिज़ाइन इजीली तैयार होगा। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद हम सूट के कपड़े को उल्टा करेंगे और यहाँ किनारे की साइड से एक्स्ट्रा डिज़ाइन के कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें एक कागज़ लेना है। कागज़ को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में हमारा गला है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। ये उरेबी कपड़ा है जिसकी चौड़ाई दो इंच है। इस कपड़े को फोल्ड करके हम यहाँ पर लगाएंगे और जिस शेप में हमने गले की कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे लगाकर हमें सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने सिलाई चला ली है। यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें सूट के कपड़े को सीधा करना है और यहाँ से हमें कपड़े को हल्का हल्का ऐसे कट कर लेना है। ध्यान रहे आपकी सिलाई कटनी होनी चाहिए। अब जो हमारा ये वाला कपड़ा है इसे हमें ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। ये बहुत ही इजी पैटर्न है इस डिज़ाइन को तैयार करने का। अगर आपको पसंद आए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक बात और, आप इस डिज़ाइन को सूट में, ब्लाउज में और टॉप में तीनों में तैयार कर सकते हैं। तीनों में इस पैटर्न का डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये देखिए, सिलाई करने के बाद यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे और कागज़ को निकाल लेंगे। कागज़ को निकालने के बाद अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है जिसकी चौड़ाई तीन इंच है। लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ किनारे की साइड से कपड़े को फोल्ड करके हम सिलाई कर लेंगे। एक साइड से सिलाई करने के बाद हम दूसरे साइड से भी कपड़े को फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने दोनों साइड से सिलाई कर ली है। अब हमें मशीन के धागे को थोड़ा ढीला करते हुए यहाँ कपड़े के बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चलानी है।
तो ये देखिए, हमने सीधी सिलाई चला ली है। यहाँ से धागे को कट करेंगे और जो हमने कपड़े के बीच में सीधी सिलाई है, उस धागे को हमें ये देखिए हल्के हाथों से ऐसे खींचना है। ज़्यादा टाइटली मत खींचिएगा, नहीं तो धागा टूट जाएगा। हल्के हल्के हाथों से कपड़े को ऐसे खींचिएगा जिससे आपके कपड़े में मार्केट जैसा चूनट बनकर तैयार होगा। इस तरीके से चूनट बनाने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो ये देखिए, सारे चूनट को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाइएगा और इसके बीच में सिलाई चलाना है। तो ये देखिए फ्रेंड, एक के बाद एक सारे चूनट को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है और चूनट को गले की डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। तो ये रहा गले का डिज़ाइन, इसे हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम चूनट को ऐसे लगाकर सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद हमें सुई धागा की मदद से या फैब्रिक ग्लू की मदद से चूनट के डिज़ाइन में और रोलिंग वाले डिज़ाइन में हमें मोती लगा देना है, जिससे हमारा डिज़ाइन और भी प्यारा लगेगा। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने सुई धागा की मदद से डिज़ाइन में ऐसे मोती लगा दिया है जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। जब आप इसे फिटिंग साइज़ देकर पहनेंगे तो ये देखिए डिज़ाइन का फाइनल लुक, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। अगर आपको हमारी ये डिज़ाइन पसंद आए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हम आपके कमेंट का वेट करते हैं। इसी के साथ हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.